एक आवाज है खामोशियों की है जुबां चल दे तू चल दे कारवां वो है जहाँ वो है जहाँ लगती है जैसे आसमां वो है यकी वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे इस कार्यक्रम Tejasvini में। आपके साथ मैं हूं ममता चोपड़ा। कहते हैं कि मानव जीवन मानो तो बहुत जटिल है, मानो तो बहुत सरल, और इस जीवन की सरलता को परिभाषित करते हैं तमाम वो लोग जो इस समाज को, इस देश को, इस दुनिया को खूबसूरत बनाते हैं। इस कोशिश के साथ कि अपने लिए तो सभी जीते हैं, लेकिन जो दूसरों के लिए जीते हैं, दूसरों के चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए, दूसरे के जीवन को आसान बनाने के लिए जीते हैं, ऐसे लोग विरले ही होते हैं। और आज हमारे साथ इस कार्यक्रम में ऐसी ही एक मेहमान मौजूद हैं, एक ऐसी महिला जिन्होंने अपना सारा जीवन समाज कल्याण को ही समर्पित कर दिया। हमारे साथ हैं विवेकानंद केंद्र कन्याकुमारी की वाइस प्रेसिडेंट Nivedita Raghunath Bhide. मानव जीवन के गहन मूल्यों को समझते हुए और उन्हें आत्मसात कर जन कल्याण के जरिए अपने जीवन को समर्पण का अर्थ देने में जुटी हैं Nivedita Raghunath Bhide, जिन्हें सब प्यार से कहते हैं निवेदिता दीदी, जिन्होंने 19 साल की छोटी सी उम्र में ही परिवार का त्याग कर विवेकानंद केंद्र में आकर समाज कल्याण और सेवा को ही अपने जीवन का ध्येय बना लिया। पाठन, सादगी, अनुशासित जीवन के मूल्य तो दीदी को माता-पिता से ही मिले। विवेकानंद केंद्र में इन मूल्यों ने उन्हें मार्ग दिखाया और बन गई जीवन व्रती। विवेकानंद के विचारों को आत्मसात करते हुए निवेदिता दीदी ने देश के अलग-अलग हिस्सों का भ्रमण करते हुए संगठन से जुड़ी जिम्मेदारियों को निस्वार्थ भाव से निभाया। एकनाथ रानाडे जी की छत्र छाया में आपके जीवन को दिशा मिली और आपने अनेक गरीब असहाय लोगों के जीवन को दिशा दिखाई। मानव सेवा के लिए किए जा रहे अतुलनीय कार्यों के लिए ही विवेकानंद केंद्र को गांधी शांति पुरस्कार से नवाजा गया और आपके व्यक्तिगत योगदान को देखते हुए आपको Padma Shri से नवाजा गया। मानव जीवन को अर्थ देने और दूसरों के चेहरों पर मुस्कुराहट लाने के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित करने वाली निवेदिता दीदी ही हैं हमारी आज की Tejasvini. तो आइए निवेदिता जी से करते हैं बात। इनको प्यार से लोग कहते हैं निवेदिता दीदी। निवेदिता दीदी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में आपका।
धन्यवाद। नमस्ते।
निवेदिता जी, आपने 19 साल की बहुत बाली सी उम्र होती है जब हर युवा के मन में बड़े सपने होते हैं, जीवन को जीने की एक इच्छा होती है, एक ललक होती है, लेकिन वो एक ऐसी उम्र थी जिस समय आपने सोचा कि ये सब त्याग कर विवेकानंद केंद्र को ज्वाइन किया जाए, इस सोच के साथ आगे बढ़ा जाए। कैसे निर्णय लिया, किस चीज़ ने आपको प्रेरित किया इस इतने बड़े निर्णय को जीवन में लेने के लिए?
जो आपने कहा ना कि आ, हर एक का सपना होता है, तो मेरा तो यही सपना था। ये सपना था, यही जीवन मुझे जीना था और इसीलिए मैंने ये निर्णय लिया। अब ये निर्णय कैसे आया मन में, तो आ, मैं ये कह सकती हूँ कि मुख्य रूप से जो घर के संस्कार होते हैं, यानी माता पिता के संस्कार, परिवार का वातावरण, मेरे घर में जिस प्रकार से बहुत पुस्तक मेरे पिताजी लाते थे और हमें पढ़ने का शौक़ भी उन्होंने निर्माण किया था। रोज़ जब एक खाना कम से कम मेरे घर में हम सब लोग मिलकर खाते थे। मेरा परिवार बहुत बड़ा था, हम दस बारह लोग तो होते ही थे हमेशा, आने जाने वाले भी बहुत होते थे, लेकिन रात का खाना सब मिलकर खाते थे। तो जब सब मिलकर बैठते थे तो सारी दिन भर की जो जो हुआ, फिर मेरे पिताजी कुछ कुछ बातें बताते थे। तो यह जो एक समाज का मन समझना या अपने राष्ट्र के बारे में एक जागरूकता लाना, ये सारा घर में सहजता से हो रहा था। और इसीलिए मुझे, और जो मैं मैं पढ़ती भी काफ़ी थी, तो जब मैं ग्यारहवीं की शिक्षा कक्षा में थी तो मुझे लगा अभी बस शिक्षा बहुत हो गई, <laughs> अभी मैंने कुछ काम करना चाहिए। और उसी समय सुदैव से मैंने विवेकानंद केंद्र के बारे में पढ़ा कि विवेकानंद केंद्र ऐसे युवक युवतियों को जो अपना जीवन समर्पित कर काम करना चाहते हैं, उनको प्रशिक्षण देकर भारत के अलग-अलग भागों में, कोने में, ग्रामीण क्षेत्र में, जनजाति क्षेत्र में भेजते हैं। तो मुझे लगा ये एकदम मेरे लिए सही है। फिर मैंने जाके मेरे पिताजी को बताया, लेकिन उनको केंद्र के बारे में पता था, इसलिए उन्होंने कहा वहाँ तो कम से कम पदवी प्राप्त करना है तभी जा सकते हैं। अभी सुदैव से मेरी पढ़ाई बहुत जल्दी हुई और उस समय वो ग्यारहवीं का मैट्रिकुलेशन होता था, तो उसके बाद सिर्फ तीन बरस का ग्रेजुएशन था। तो जैसे ही मैंने मेरे फाइनल ईयर का आखिर का पेपर लिखा, मैंने घर आके कन्याकुमारी खत लिखा <laughs> कि मैं ज्वाइन करना चाहती हूँ, तो अभी आप बताइए क्या करना है।
अच्छा।
फिर मुझे वहाँ से खत आया कि श्री एकनाथ जी रानडे आएंगे, वो आपका इंटरव्यू लेंगे, आप नागपुर जाइए। मैं वर्धा में रहती थी। फिर मैं गई, इंटरव्यू दिया, तो उन्होंने कहा तुम तो बहुत छोटी हो, क्योंकि जब इन्होंने इंटरव्यू लिया तब मेरा उन्नीस पूरा भी नहीं हुआ था।
अच्छा।
तो उन्होंने कहा कि तुम ऐसा करो, दो तीन बरस के बाद आओ। मैंने कहा आप मुझे नहीं लेंगे तो मैं और कहीं जाऊंगी। तो उन्होंने पूछा कहाँ जाऊंगी? मैंने कहा मैं बाबा आमटे के इसमें जाऊंगी। तो वो हंसने लगे।
अच्छा।
वो कहे कि तुम चाहे जो सोचती हो, लेकिन तुम्हारे माँ पिताजी थोड़ी तुमको अनुमति देने वाले हैं। मैंने कहा नहीं, मैं पक्की हूँ तो माता पिता ज़रूर अनुमति देंगे। फिर भी उन्होंने कहा मैं अभी दिल्ली जा रहा हूँ, मैं वापसी के मार्ग में आऊँगा, तुम्हारे घर आऊँगा, माता पिता से मिलूँगा। और वो सच में आए, वो मेरे माता पिता से मिले।
अच्छा।
मेरे पिताजी ने भी पूछा फिर उस समय कि एकनाथ जी मुझे पूछ रहे, मैं क्या बताऊँ। <laughs> मैंने कहा आप हाँ बोलिए। फिर उन्होंने कहा तुम्हें M S C P H D नहीं करना है, क्योंकि मैं बहुत अच्छी स्टूडेंट थी, यानी मुझे ओपन मेरिट स्कॉलरशिप मिलती थी, मेरी सारी पढ़ाई उसमें हुई। फिर मैं हमेशा फर्स्ट आती थी कॉलेज में वगैरह, यानी रैंक अपेक्षित थी ही यूनिवर्सिटी में। लेकिन मैंने कहा कि यदि मैंने तय किया है कि मैंने इस मार्ग पर चलना है तो मैं दूसरे मार्ग पे समय क्यों गंवाऊं? मुझे जहाँ जाना है वहाँ मैं जितना तुरंत जा सकूँ मैं जाना चाहती हूँ।
यानी आपने पक्का मन बना लिया था कि मेरे को तो यही रास्ता चुनना।
एकदम। और मेरा भाग्य ये था कि मेरे माता पिता कभी बाधा नहीं बने। यानी माँ के आंखों में तो आंसू आए जब एकनाथ जी ने पूछा कि आप सच में इसको जाने दे रहे, तो आंखों में आंसू आए, लेकिन उन्होंने कभी मेरे मार्ग में बाधा नहीं बने, मुझे रोका नहीं।
आपने एक बहुत बड़ी बात कही है कि अ, हम सब लोग मिलकर बैठ के खाना खाते थे, सब बातें करते थे, पिताजी किताबें लाते थे, वो आप पढ़ा करते थे, जिनसे आपका एक सोच बन गई। अ, कितना ज़रूरी होता है ये परिवार में सबका मिलना जुलना, सबका एक बार बैठकर खाना, क्योंकि आजकल हम देखते हैं कि ये सब कहीं ना कहीं ख़त्म हो रहा है। ऐसे कौन से उदाहरण हैं आपके माता पिता जब आपको बड़ा कर रहे थे उस समय के दौर के, जो आपके व्यक्तित्व को जिनको बनाने में बड़ा गहरा रोल अदा किया?
एक तो ऐसा है कि आ, मेरे घर में हर गुरुवार को शाम को एक भजन होता था, आधे घंटे का, जिसमें संत तुकाराम, संत ज्ञानेश्वर, संत कबीर, इनके भजन होते थे और फिर बाद में प्रसाद होता था। पाँच बरस तक बच्चे को छूट थी, उसके बाद उसने भजन में बैठना ही है, कितनी भी नींद आए, कुछ भी हो, चाहे हमारी पब्लिक एग्जामिनेशन हो, कुछ भी हो। पिताजी कहते थे कि तुम्हें पता है आज गुरुवार है, भजन का समय है, पढ़ाई पहले करनी थी, एकदम तो बैठना है।
यानी अनुशासन पूरा था।
फिर वहाँ बैठते समय फिर कभी-कभी कुछ कथाएं वगैरह भी होती थी। फिर मेरे पिताजी क्या करते थे, छुट्टियों में जैसे आ, समर हॉलीडेज जो होते हैं उसमें वो कोई पुस्तक लेते थे, कभी रामायण, कभी भागवत, आ, और फिर वो पढ़ के हमें सुनाते थे। तो हम ही नहीं, आसपास के सारे बच्चे आते थे, तो वो एक होता था। दूसरा मैंने देखा कि मेरी माँ, जैसे उनको सिर्फ तीन ही साड़ियाँ थी, यानी उस समय वो नाइन यार्ड साड़ी पहनती थी, महाराष्ट्र में जो पहनते हैं, तो दो अदल बदल के घर में पहनना और एक बाहर जाने के लिए।
लेकिन फिर भी यानी जैसे मुझे उर्दू सीखना था तो मेरे पिताजी ने कभी ना नहीं बोला। ऑफ कोर्स मैं एक दिन वहाँ गिर गई क्योंकि वो कक्षा बहुत रात में होती थी, आते समय साइकिल से गिर गई, फिर मेरा पाँव कट गया और फिर वो मेरा बंद हो गया। फिर मेरे बहन को संगीत सीखना था, फिर बाद में मुझे ड्राइंग सीखना था, तो इन सब के लिए वो पैसा निकालते थे, जबकि मेरे पिताजी पोस्ट ऑफिस में काम करते थे। यानी और जब मैंने कहा कि मैं उर्दू सीखना चाहती हूँ, मेरे पिताजी की भी इच्छा थी। वो कहते थे कि हाँ, ये जो सारे संत है ना, इस वांग, ये सारा संत वांग्मय तुमने उर्दू में उसका फिर अनुवाद करना चाहिए, इसलिए उर्दू पढ़ो। <laughs> तो यानी वो एक पिताजी का सपना रह गया है, मैंने नहीं पढ़ा।
जी।
<laughs> लेकिन यानी ऐसे सपने होते थे कि यानी ये करो, या फिर चर्चाएं होती थी। मेरे पिताजी कभी भी किसी को मदद करने के लिए तैयार रहते थे, वही चप्पल वो बार-बार सिला सिला के पहनेंगे। तो यह जो था कि जीवन में धन जरूर ज़रूरी है, लेकिन उसकी एक मर्यादा है, यानी जीवन में प्राप्त करने जैसी और बहुत अच्छी बातें हैं, ये उनके जीवन से आ, समझ रहा था। तो वो एक संस्कार था।
तो यानी कि एक तरीका ये भी होता है इसको समझने का कि जो जीवन के मूल्य हैं वो सही होने चाहिए। पैसा है लेकिन उसका खर्च कहाँ कैसे करना चाहिए, सीमित ज़रूरतों के हिसाब से ये दिशा तय करनी बहुत ज़रूरी है। एक लेकिन एक बात स्पष्ट होती है निवेदिता दीदी कि जब हम एक सोच लेते हैं ये राह पकड़नी है, राह तो हम पकड़ लेते हैं, लेकिन राह पर आने के बाद पता चलता है कि ये तो इतनी भी आसान नहीं थी। आपको भी कभी ऐसा एहसास हुआ, ट्रेनिंग हुई होगी आपकी भी, और वो ट्रेनिंग भी आसान नहीं होगी?
शायद मैं बहुत जल्दी गई, वो भी कारण होगा। मुझे ट्रेनिंग या काम करते समय मुझे ऐसा कभी लगा नहीं कि मैं मेरे मार्ग को छोड़ दूं क्या, लेकिन एक बार ऐसा ज़रूर लगा था। वो कारण ऐसा था कि मैं घर गई थी, यानी मेरी बीच में तबीयत ख़राब हो गई और वहाँ दो बार हॉस्पिटल में कुछ किडनी की समस्या हो गई थी, नहीं तो मेरा पोस्टिंग तो अरुणाचल प्रदेश में हुआ था, वो कैंसिल करके एकनाथ जी ने कन्याकुमारी में पोस्टिंग किया। तो मेरे पिताजी को पता चला कि दो तीन बार दवा लेने के बावजूद भी वो किडनी की समस्या ठीक नहीं हो रही है। तो उन्होंने एकनाथ जी को विनती की कि वर्धा में एक बहुत अच्छा आयुर्वेद डॉक्टर है, आप उसको घर भेजिए। तो जब मैं घर गई तब मैंने देखा कि एक्चुअली मैंने मेरा कैलकुलेशन ऐसा था कि मैं केंद्र में चली जाऊंगी तो मेरे विवाह के लिए पिताजी ने जो भी पैसा रखा होगा, क्योंकि मेरे बाद तीन भाई और एक बहन थे और पिताजी मैं जाने के डेढ़ बरस में रिटायर्ड होने वाले थे। तो सबका कहना था कि आपने नौकरी करनी चाहिए, जॉब करना चाहिए, पिताजी को मदद करनी चाहिए। और मेरे बाद का जो भाई था वो डेढ़ दो बरस में, यानी ज़्यादा से ज़्यादा ढाई बरस में उसकी पढ़ाई पूरी होने वाली थी।
तो मैंने सोचा कि सब ठीक चलेगा, लेकिन दुर्दैव से मेरे भाई का कॉलेज फर्जी निकला, फिर वो बहुत कुछ समस्या हुई, मुश्किलें आ गई, यानी उसकी पढ़ाई पूरी नहीं हुई।
मुश्किलें आ गई।
तो जब मैं घर गई तब मैंने घर की स्थिति ऐसी देखी कि पिताजी रिटायर्ड हुए हैं और घर चलाने के लिए उनको पोस्टल इंश्योरेंस वगैरह लेकर वो घर घर जाते हैं, ट्यूशन ले रहे हैं। फिर मुझे थोड़ा बुरा लगा कि मुझे लगा कि नहीं, शायद मैंने घर में अभी मदद कर, करनी चाहिए। अभी जैसे ये जो जीवन व्रती करके मैं गई तो हमारा कुछ वेतन होता नहीं है, यानी हमारा जो खर्चा है वो सिर्फ हमें मिलता है। यानी जैसे अभी मुझे किसी को कुछ प्रेजेंट भी देना है तो मेरा करके ऐसा कोई पैसा नहीं होता है। तो उस समय एक पुणे के कोई लेप्रसी यानी कुष्ठ रोगियों के लिए सेवा करने वाले किसी संस्था की जाहिरात आई थी न्यूज़पेपर में, और उसमें ऐसा लिखा था कि आपको 800 रुपया वेतन दिया जाएगा, खाना पीना रहना सब हो जाएगा, यानी वो उस समय के, यानी अभी ये होगा नया 1980 वगैरह। तो आ, मुझे लगा ये अच्छा है, ज़्यादा से ज़्यादा मुझे 100 रुपया लगेगा, मैं 700 रुपया पिताजी को भेज सकती हूँ। तो मैंने जाके मेरे माँ को बताया कि मैं केंद्र से आ जाती हूँ, मैं वहाँ जाके काम करती हूँ, यानी मुझे सेवा करने की मेरी इच्छा भी पूरी होगी और मैं थोड़ा घर में भी मदद कर सकूँगी। तब मेरे माँ ने मुझे जवाब दिया कि यदि तुम्हें विवेकानंद केंद्र अच्छा नहीं लगा है तुम वापस आ जाओ, फिर क्या करना है ये हम देखेंगे, लेकिन यदि तुम्हें केंद्र सही लगता है तो तुमने हमारे लिए जो एक पग सामने डाला है वो पीछे मत डालो।
अच्छा।
आज थोड़ी समस्या है, निश्चित है, लेकिन एक बार तुम्हारे तीन भाई काम करने लग जाएंगे तो पैसे का क्या करना है समझेगा नहीं, <laughs> इसलिए तुम चिंता मत करो। तो या बहुत बड़ी बात, यानी माँ हमेशा मैं, यानी उनके आंखों में आंसू आते थे, मैं जाती थी तो मुझे पहुंचाने आती थी तो बहुत रोती थी, सब होता था।
बहुत बड़ी बात कही उन्होंने।
लेकिन माँ इतनी अंदर से पक्की है और इस कार्य की महानता वो भी जानती है, ये मुझे उस समय पता चला।
बिल्कुल, और जो आपने कहा पक्की है, ये दृढ़ निश्चय जो होना होता है, ये कहीं ना कहीं आपका जीवन भी स्पष्ट दिखाता है, जिस पर हम बात करेंगे। लेकिन फिलहाल यहाँ रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, आप देखते रहें Tejasvini।
Thank you corona warrior.
बेटे आप लोग जल्दी से घर जाओ।
Thank you sir.
हाँ बेटा जाओ घर जाओ।
पूरी मेडिकल कम्युनिटी खड़ी है आपके लिए ढाल बनके। हम हैं कोरोना वॉरियर।
मैं हूँ कोरोना वॉरियर।
मैं हूँ कोरोना वॉरियर। हम हैं corona warrior. Thank you corona warriors.
Thank you. Thank you. शुक्रिया। Good job. Thank you. Stay home, save life. Thank you corona warriors for saving us.
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत। आप देख रहे हैं Tejasvini और आज हमारी Tejasvini है Nivedita Bhide, जो विवेकानंद केंद्र कन्याकुमारी की वाइस प्रेसिडेंट हैं। निवेदिता दीदी, आपने अपने जीवन के बारे में बताया कैसे आप इस राह पर आई, लेकिन विवेकानंद जी के विचारों से आप बहुत प्रभावित हुई। ऐसे कौन से खास विचार थे विवेकानंद जी के जो आपको लगता है कि आपका जीवन में तो प्रभाव किया ही, आज के युवाओं को भी दिशा दिखा सकते हैं?
आप यदि विवेकानंद के विचारों के प्रभाव की बात मैं केंद्र जाने के पहले की कर रही है तो मैंने ज़्यादा विवेकानंद को तब नहीं पढ़ा था।
अच्छा।
<laughs> मैंने एक तो जैसे मैंने बताया घर के संस्कार, और मैंने स्वामी रामतीर्थ के बारे में बहुत पढ़ा था। उनका जो पूरा कंप्लीट वर्क्स है वो हमारे घर में था। स्वामी जी के बारे में बस उतना ही पता था कि वो वहाँ गए, उन्होंने वहाँ sisters and brothers of America कहा, और उनकी एक शिष्य भगिनी निवेदिता थी, इतना पता था। और मेरा भी नाम निवेदिता पिताजी ने रखा था।
बिल्कुल।
मुझे तो कुछ सेवा कार्य करना था और विवेकानंद केंद्र वो सेवा कार्य कर रहा है, इसीलिए मैं वहाँ गई। लेकिन वहाँ जाने के बाद सुदैव से जब मेरा प्रशिक्षण चल रहा था, जैसे मैंने बताया ना थोड़ा किडनी की समस्या हुई थी, तो बीच में मुझे कुछ यानी तीन हफ्ता वगैरह डॉक्टर ने बेड रेस्ट बताई थी, यानी ज़्यादा इधर उधर जाना नहीं। तो मैं बाकी ट्रेनिंग के क्लासेस में नहीं जाती थी। तो मैं पढ़ने में तो बहुत अच्छी थी <laughs> यानी मुझे बहुत शौक था।
शौक था पढ़ने का।
मेरी माँ कहती थी तुम्हें व्यसन है, शौक नहीं। <laughs> ऐसी यानी माँ मजाक करती थी। तो आ, मैंने उस समय स्वामी जी का पूरा कंप्लीट वर्क्स पढ़ा और वो मेरे लिए एक बहुत अच्छा अनुभव रहा। यानी जनरली बीमारी में हम थोड़े नीचे आ जाते हैं मन से, शरीर से, लेकिन आ, मैंने वो पूरा पढ़ा साहित्य, तो वो बहुत अच्छा रहा।
लेकिन पढ़ पढ़ने के साथ लेखन की तो तरफ भी आए आप, किताबें भी आपने लिखी उसके बाद विवेकानंद जी पर?
लिखना तो मैंने बहुत बाद में शुरू किया, यानी उस समय मैंने पढ़ा था। बाद में जो हमारे अध्यक्ष माननीय परमेश्वरन जी है, उन्होंने मुझे बताना शुरू किया कि तुम कुछ लिखो। केंद्र का एक युवा भारती करके मासिक है, फिर मैंने उसमें थोड़ा लिखना शुरू किया। और फिर जैसे यानी मैं लिखना है करके लिखती नहीं हूँ, लेकिन मैं विवेकानंद केंद्र की कार्य करती हूँ और केंद्र कार्य के दृष्टि से या समाज में जब हम हर क्षेत्र में काम कर रहे हैं तो वहाँ जिस सखोलता से विचार करते हुए हमने कार्य करना चाहिए, उस दृष्टि से फिर अध्ययन करते हुए काम के लिए आवश्यक, यानी कार्यकर्ताओं के लिए आवश्यक या एक सही सोच हो उसके लिए आवश्यक, मैंने लिखना शुरू किया। फिर काफ़ी लिखना <laughs> शुरू हो गया।
बिल्कुल, वो सिलसिला शुरू हो गया।
हाँ।
आप बहुत सारे ऐसे काम भी आपने किए हैं जो जन कल्याण के काम हैं, ख़ासतौर पर जनजातीय लोगों के बीच जाकर आप रही हैं, वहाँ पर आपने काम किया है।
एक तरीके से जब आप अपने आप को, जैसे आप जीवन व्रती हैं, तो जब भी आप जीवन का व्रत ले लेते हैं, इसमें बहुत अनुशासन के साथ साथ बहुत कुछ ऐसा होता है जिसको मारना नहीं कहूँगी मैं, लेकिन उनसे आपको ताकत मिलती है। आपको ये ताकत कहाँ से मिल रही थी जब आप जनजातीय लोगों के कल्याण के लिए भी काम कर रही थी और समाज के अन्य कल्याण के कामों में जुटी हुई थी?
पहले मैंने कन्याकुमारी के गाँव में काम किया और फिर जैसे मेरे पास शिक्षा सचिव का दायित्व आया तो केंद्र का जो शिक्षा कार्य है वो ज़्यादा आसाम अरुणाचल में है और अरुणाचल में तब सबसे ज़्यादा था, अभी भी शिक्षा का कार्य वहीं ज़्यादा है। तो फिर वहाँ मेरा फिर जाना शुरू हो गया। और एक ऐसा है कि जिसको भी हम कुछ पढ़ाना चाहते हैं, पहले हमने उनको समझना है, उनको अपनाना है, स्वीकारना है, उसके बाद ही हम सही रूप से कुछ पढ़ा सकते हैं। तो मैं, यानी ये एकनाथ जी ने पहले ही केंद्र के कार्यकर्ताओं को ये बताया था कि आप पहले अपने लोगों को अरुणाचल में समझो और जब वो अपने हो जाएंगे तभी आप सही रूप से उनको पढ़ा सकते हैं। ये ऐसा नहीं है कि मैं पढ़ी लिखी आई हूँ और आप जनजाति के हैं, मैं आपको पढ़ाऊँगी, इस भाव से हम कभी किसी का भला नहीं कर सकते हैं। तो ये जो एकनाथ जी का था, इसीलिए जब मेरे पास ये दायित्व आया और मैं वहाँ जाने लगी और उनके साथ रहने लगी, तो पता नहीं सच में हम कुछ पढ़ा सकते हैं या नहीं, लेकिन जनजाति या ग्रामीण लोगों के जीवन से मैंने बहुत कुछ सीखा। यानी उनमें जो एक आत्मीयता है, इतनी सहज है,
सादगी बहुत है।
सादगी है, आत्मीयता है, कितनी भी कठिनाई आए वो बहुत सहजता से हंस सकते हैं। तो एक तो उनकी हंसी, दूसरा ऐसा है कि जिसको हम अपने संस्कृति के मूल्य कहेंगे, ये मूल्य आज भी अपने जैसे जनजाति के जीवन में दिखते हैं। जैसे उदाहरणार्थ मैं एक आप एक घटना बताऊंगी, बताने के लिए कि कितना सीखने जैसा है। मैं एक बार एक गांव में गई थी, यानी मैं शिक्षा के साथ साथ अरुण ज्योति करके हमारा एक सेवा कार्य है, वो भी उसका भी दायित्व था, और एक विवेकानंद केंद्र इंस्टीट्यूट ऑफ कल्चर है, उसका कोऑर्डिनेशन का काम भी देख रही थी। तो हम एक बोलेंग करके गांव में गए थे। तो जब वहाँ गए तो वहाँ हमें शाम को पहुँचे, तो वहाँ जो गाँव बूढ़ा होते हैं उनके घर गए, तो उनका जो ऐसा चांग घर होता है, यानी जैसे आग होती है और बाम्बू का घर होता है, तो उसके चारों बाजू में बैठते हुए फिर गप्पे लगाते हुए खाना खाते हुए सब गप्पे हुई। दूसरे दिन का प्रोग्राम सब उन्होंने बताया और उसके अनुसार दूसरे दिन सवेरे हम वहाँ का जो हायर सेकेंडरी स्कूल था वहाँ गए।
तो जब वहाँ जा रहे थे तो हमने देखा कि जो दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं के बच्चे हैं वो हाथ में वो बड़े बड़े दाव लेकर बाहर आ रहे हैं। दाव यानी छुरा, हम्म, बहुत बड़े, तो ये हाथ में लेकर वो बाहर आ रहे हैं। तो हमें बड़ा आश्चर्य हुआ कि ये क्या हो गया, ये क्यों ऐसे आ रहे हैं। लेकिन वो शांत थे, हाँ, कोई चिल्ला रहे थे ऐसा नहीं है। अच्छा। फिर हम अंदर गए तो प्रिंसिपल ने बताया कि देखिए इस गांव में दो घर जल गए, इसीलिए आज कार्यक्रम नहीं हो सकता है। तो हमने कहा ठीक है, तो हम वापस आए। फिर बाद में ग्यारह बजे जो विलेज एल्डर्स थे उनके साथ एक बैठक थी, तो फिर से हमें थोड़ी देर के बाद एक संदेश आया कि देखिए यहाँ दो घर जल गए, इसीलिए आज वो हो नहीं सकता है। मैंने कहा ठीक है। फिर बाद में तीन बजे एक मातृ सम्मेलन था सारे गांव की माताओं को लेकर, तो फिर से हमें वही बताया गया कि आज दो घर जल गए तो वो माताओं की एक अलग बैठक है, इसीलिए आज वो कार्यक्रम नहीं होगा। मैं तो हमने कहा ठीक है, लेकिन मैंने उनको बताया मैं जानना चाहती हूँ कि हो क्या रहा है। <laughs> दो घर जल गए तो ये सारा क्यों क्या कैंसिल हुआ, यानी क्या हो रहा है। तो उन्होंने मुझे बताया कि अरे आपको पता नहीं। फिर उन्होंने कहा कि ये जो बच्चे गए वो बाम्बू तोड़ कर आएंगे जंगल से, किसी ने अपना ट्रक उनको दे दिया फ्री, वो उसमें लेकर आएंगे। गांव के जो एल्डर्स है वो सारा साफ सुफ करके वो दो घर बाम्बू काट के वो वहाँ घर बनाएंगे। फिर मैंने कहा माताएं क्या कर, कर रही, तो वो बैठ के मैं मेरे घर से क्या क्या दे सकती हूँ, मैं ये बर्तन दूंगी, ये कॉट दूंगी। और ऐसा करते हुए आप कल्पना कीजिए जीवंत समाज क्या होता है कि ट्वेंटी फोर आवर्स में आ, उनको वेल फर्निश्ड घर मिल गए दोनों इसको।
क्या बात है, मतलब ये एक सामुदायिक भावना कितनी प्रबल रही है।
सामुदायिक भावना, आत्मीयता है, अपनापन है। <laughs>
आपने महिलाओं के साथ भी काफ़ी काम किया है। अ, महिलाओं की स्थिति को लेकर आपने जो कुछ किया, आपके अनुभव क्या कहते हैं?
देखिए, अपने देश में जो भी कुछ ऐतिहासिक कारण है, महिलाओं की स्थिति गड़बड़ा गई, ये सही है, लेकिन तत्वतः अपने देश में महिला को नीचे नहीं दे, देखा जाता है तत्वतः। ऐसा अपना इतिहास है, ऐसे अपने शास्त्र है। और दूसरा, अपना चाहे जो भी समस्या हो, तो महिला समस्या भी ऐसी है कि इसके तरफ देखने का अपना जो दृष्टिकोण है वो एकात्म है। एकात्म यानी जैसे शरीर में अनेक अवयव है और हर एक अवयव का अपना प्रयोजन है। तो जैसे ब्रेन महत्व का है या हार्ट महत्व का है, किडनी महत्व की है कि लीवर महत्व का है, इसमें कोई मतलब नहीं है। उसी प्रकार परिवार में या समाज में स्त्री और पुरुष दोनों का भी अपना अपना स्थान है। लेकिन जैसे बृहदारण्यक उपनिषद में याज्ञवल्क्य कहते हैं कि पुरुष और स्त्री दोनों मिलाकर ही वह, यानी पति और पत्नी, वो कहते हैं एक्चुअली पति और पत्नी ये दाने के द्विदल जैसे होते हैं, तो इसमें कम ज़्यादा की कोई बात नहीं है। तो एक तो स्त्री और पुरुष ये एक दूसरों के शत्रुत्व या विरोधी इस भाव से इसका मूल्यांकन करना ही नहीं चाहिए, है ना। ये मैंने महिलाओं के साथ काम करते हुए बहुत अच्छी तरह से समझा। पूरा समाज जो है वो परस्पर जुड़ा हुआ है, तो महिलाओं की समस्या ये महिला की नहीं है, ये समाज की समस्या है। और इसीलिए यदि उस समस्या को हमें ठीक करना है तो पूरे समाज को संबोधित करना है, पूरे समाज का प्रबोधन करना है, यानी अपना जो अप्रोच होना है वो इंटीग्रल होना है।
महिलाओं के साथ साथ हम युवाओं की बात भी करते हैं, खासतौर पर जब हम विवेकानंद की बात करते हैं तो उन्होंने तो युवाओं को लेकर उनके विचार बड़े महत्वपूर्ण रहे हैं। ऐसे में हमारे आज के युवा, क्योंकि आजकल ज़्यादातर परिवारों में एक बात होती है कि हमारे युवा हमारी बात नहीं सुन रहे, आपका क्या अनुभव कहता है, हमारे आज के युवाओं को आप क्या संदेश देना चाहेंगी?
हाँ, मैं तो कहूँगी कि विवेकानंद केंद्र एक युवा संगठन है और हमारा अनुभव ऐसा रहा है कि आज भी अपना युवा अच्छे विचारों को बहुत अच्छा प्रतिसाद देता है। सिर्फ हमें उनके पास पहुंचने का तरीका ध्यान में आना है। हम बहुत उनको उपदेश देते हुए जाएंगे तो नहीं होगा, क्योंकि आज का युवा ये सोचने वाला है, ये पढ़ा लिखा है, आ, उसको बहुत जानकारी प्राप्त है और वो सामने आदर्श चाहता है, वो सच में गहराई से सोचना चाहता है। यदि हम ऐसा नहीं देंगे तो फिर वो इधर उधर निकल जाता है। तो यदि योग्य रीति से उसके पास पास पहुंचते हैं तो युवा बहुत अच्छा प्रतिसाद देता है। और विवेकानंद केंद्र की जो बहुत सारी गतिविधियां हैं, चाहे ग्रामीण क्षेत्र में, जनजाति क्षेत्र में या शहरों में, इसमें सारा युवाओं का ही बहुत अच्छा सहभाग होता है। यानी जैसा स्वामी विवेकानंद कहते थे ना कि my faith is in the younger generation, the young generation, from them will come my heroes who will work out solutions to the problems like lions. तो ऐसा जो स्वामी जी कहते थे ये एकदम सही है। यानी इसीलिए हमने युवाओं के साथ काम करने के कारण आ, मैं तो कभी निराश नहीं होती हूँ। <laughs> मुझे तो लगता है कि आने वाली पीढ़ी ज़्यादा प्रामाणिक है और ज़्यादा प्रतिसाद देने वाली है।
लेकिन निवेदिता दीदी, ये जो आपको देखकर जो जहन में एक आता है कि बहुत सरल, सादगी वाला और अनुशासित जीवन जिया है दीदी ने, बहुत मुश्किल होता है क्या ये अनुशासन को अपनाना?
नहीं, मैं एक बताती हूँ कि यदि हम अपने आत्मशक्ति को प्रवाहित करना चाहते हैं तो शरीर और मन ये जितना अनुशासन में रहता है, आत्मशक्ति स्वतंत्र हो जाती है, प्रवाहित हो जाती है।
उतनी प्रफुल्लित होती है।
तो ये तंत्र स्वामी विवेकानंद भी बार बार कहते थे। अपनी जो सारी आश्रम व्यवस्था है उसका भी सारा आधार संयम है और जीवन में कुछ भी प्राप्त करना है उसका आधार संयम है, अनुशासन है। और ये एक बार समझ में आ गया तो युवा भी अनुशासित होता है।
बहुत बहुत शुक्रिया निवेदिता दीदी, आपसे बात कर कर वाकई हमें बहुत अच्छा लगा। शुक्रिया।
धन्यवाद, धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ निवेदिता दीदी। आज के इस Tejasvini कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। अगले हफ्ते फिर होंगे हाजिर एक और Tejasvini के साथ। नमस्कार।